तो अगर आप लोग भी बहुत टाइम से वेट कर रहे थे वो भी Xp farm का, तो मैं आपके लिए लेकर आ गया हूँ Xp farm, वो भी survival मोड में, जिसमें आपको बहुत सारी Xp भी मिलेगी और उसके साथ आपको मॉब्स की लूट भी तगड़ी तगड़ी मिलने वाली है। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो हाय दोस्तों, कैसे आप सभी लोग, welcome back to Splash Gamerz. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि Xp farm कैसे बनाना है, वो भी survival मोड में। लेकिन Xp farm की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आपको ये फार्म अपने घर से 80 से 100 ब्लॉक्स जितना दूर बनाना है, मतलब कि आपको इससे इतना दूर रहना है, तभी इसमें मॉब साइजेस स्पॉन हो पाएंगे और आपको बहुत सारी Xp मिल पाएगी। तो बिना देरी के चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस फार्म को बनाने के लिए आपको चाहिए यहाँ पे चार चेस्ट, चार हॉपर और चार स्मूथ स्टोन स्लैब्स। और उसके अलावा आपको कॉबल स्टोन बहुत सारा चाहिए, मतलब सात से आठ स्टैक जितना कॉबल स्टोन चाहिए, एक स्टैक का ट्रैप डोर चाहिए और एक स्टैक टॉर्चेस चाहिए। उसके अलावा वो वाटर बकेट चाहिए कुछ आठ जितनी, और स्काफ होल्डिंग चाहिए। स्काफ होल्डिंग यहाँ पे कंपलसरी नहीं है, आप यूज़ करना चाहे तो कर सकते हो, या तो फिर अपना फार्म दूर बनाओगे तो भी चलेगा। तो अब आप जहाँ पर भी Xp farm बनाना चाहते हैं वहाँ पर आपको आ जाना है और उसके बाद यहाँ पे टू बाय टू का एक गड्ढा खोद देना है। इसके बाद हमें इसमें चेस्ट लगा देनी है, जो हमारी चारों की चारों चेस्ट थी, मैं जैसे लगा रहा हूँ सेम टू सेम आपको भी वैसे ही यहाँ पे लगा देनी है। अब इसके बाद हमें यहाँ पे बैठ जाना है और हॉपर्स ले लेना है और हॉपर्स को इन चेस्ट के ऊपर लगा देना है कि जिसकी वजह से हमारे जितना भी मॉब्स का जो लूट मिलेगा वो सारा का सारा इस हॉपर के थ्रू हमारे चेस्ट में आ सके। अब इसके बाद हमें यहाँ पे लेना है स्मूथ स्टोन स्लैब और उसको हमें बैठकर इन हॉपर्स के ऊपर लगा देना है कि जिसकी वजह से यहाँ पे हम ऊपर के जो ब्लॉक्स है वो लगा सकें। अब सबसे पहले आपको यहाँ पे साइड में एक ब्लॉक लगाना है और उसके बाद इसके ऊपर एक ब्लॉक लगाना है। अब जो हमारा नीचे का ब्लॉक है उसे तोड़ देना है कि जिसकी वजह से यहाँ पे हम हमारे जो मॉब्स थे उनको मार सके। अब यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं कि मैं एक स्क्वायर बना रहा हूँ, तो सेम टू सेम आपको भी वैसे ही एक स्क्वायर बना देना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, जैसा मैंने यहाँ पे एक स्क्वायर एक स्क्वायर बनाया, मतलब एक ब्लॉक हुआ, ऐसे आपको यहाँ पे 22 ब्लॉक्स करने हैं। आप चाहे तो 21 भी रख सकते हैं, उसे कुछ खास फर्क पड़ेगा नहीं। 20 रखो, 21 रखो या 22 रखो, आप जितने भी रखना चाहे रख सकते हैं। तो अब आपको यहाँ पे बैठ के जो हमारा साइड की जो जगह है वहाँ पर जैसे मैं ब्लॉक लगा रहा हूँ, ऐसे आपको यहाँ पे आठ ब्लॉक लगाने हैं। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि यहाँ पे आप सात लगाए तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा कि जिसकी वजह से हमारा जो पानी का फ्लो होगा वो सही से वहाँ पे जो हमारा आठवां ब्लॉक है वो अंदर का जो स्क्वायर का ब्लॉक था वो काउंट हो जाएगा। और अगर आप यहाँ पे आठ ब्लॉक लगाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इसका भी मैं आपको सॉल्यूशन बता दूंगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना तो आपको पता चल जाएगा। अब जैसे मैंने यहाँ पे एक एक साइड बनाया है, ऐसा आपको सेम टू सेम तीनों की तीन साइड बनाना है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ये तीनों के तीनों साइड बनने के बाद कुछ इस तरह दिखेगा।
तो अब इसके बाद हमें इसके आसपास एक बॉर्डर बना देनी है। मतलब आप देख पा रहे हैं कि वीडियो में जैसे मैं यहाँ पे बना रहा हूँ सेम टू सेम आपको ऐसे ही बनाना है कि यहाँ पे एक पूरी की पूरी बॉर्डर तैयार हो जाए कि हमारा जो हम यहाँ पे पानी डालेंगे उसका फ्लो सीधा का सीधा हमारा जो सेंटर है उसकी तरफ जाए। जैसा मैंने यहाँ पे एक साइड बनाया है सेम टू सेम आपको ये तीनों की तीनों साइड भी बना देना है। अब इतना बन जाने के बाद आप देख सकते हैं कि इसका लुक कुछ इस तरह आने वाला है। अब इसके बाद जो हमने यहाँ पे एक लेयर बनाई है उसके ऊपर हमें दूसरी लेयर भी बना देनी है। जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो मैंने यहाँ पे दूसरी लेयर भी रेडी कर दी है। अब आपको यहाँ पे जो मैंने दूसरी हाइट ये रेडी करी थी वही हाइट पे आपको एक पूरी की पूरी यहाँ पे एक फ्लोर बना देना है। मैं आपके अपने ईजीनेस के लिए या मतलब मुझे ईजी पड़े इसलिए मैं कुछ इस तरह यहाँ पे रेडी कर रहा हूँ। आपको जैसे भी ईजी लगता है आप कर सकते हैं, बस यहाँ पे आपको एक पूरा फ्लोर रेडी करना है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने एक साइड का पूरा फ्लोर रेडी कर दिया है और वो कुछ इस तरह दिख रहा है। तो अब ऐसे ही हमें जो बाकी की तीन साइड है उन तीनों साइड को भी रेडी कर देना है। और आप देख सके कि यहाँ पे मैंने चारों के चारों जो साइड है मतलब कि पूरा का पूरा यहाँ पे जो मेरा फ्लोर है उसको कम्प्लीटली रेडी कर दिया है और इसका लुक कुछ इस तरह आ रहा है। अब आपको यहाँ पे इसके आसपास दो हाइट की ऐसी एक बॉर्डर बना देनी है, मतलब कि एक वॉल बना देनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने पूरे के पूरे चारों के चारों साइड यहाँ पे मैंने इसकी दो हाइट की एक वॉल मतलब कि एक बॉर्डर जैसा बना दिया है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे जो हमारा ये फ्लोर है, अब इसके ऊपर जो हमारा ऊपर की जो छत होगी उसको भी हमें कॉबल स्टोन की बनानी है। तो यहाँ पे एक ब्लॉक रख के आप ऐसे ब्लॉक रखिए और उसके बाद हमारी जो छत है उसको बनाना स्टार्ट कर दीजिए। यहाँ पे मैंने पूरी की पूरी छत रेडी कर दी है। तो अब इसी के साथ हमारा जो मेन मेन कोबल स्टोन का जितना भी काम था वो सारा का सारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और आपकी इसका लुक भी देख सकते हैं, मतलब कि एक ये छतरी जैसा लगता है, अम्ब्रेला जैसा, लेकिन ये सबसे अच्छा minecraft का वो तो Xp farm है और सबसे एफिशिएंट भी है। तो अब मैं यहाँ पे अंदर आ चुका हूँ और सबसे पहले तो मैं यहाँ पे टॉर्चेस लगा दूंगा चारों की चारों साइड कि जिसकी वजह से यहाँ पे हमारे जो मॉब्स है वो स्पॉन होना अभी से स्टार्ट ना हो जाए। और हम हमारा जो काम है सबसे पहले उसको कंप्लीट कर लेंगे और फिर जो सारी की सारी टॉर्चेस है उन्हें तोड़ देंगे। तो अब आपको यहाँ पे ले लेने हैं ट्रैप डोर्स, और ट्रैप डोर को मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, मतलब ऐसे ही के ऐसे ही आपको यहाँ पे लगा देने हैं। इसकी वजह से होगा क्या कि जो मॉब्स आएंगे उनको लगेगा यहाँ के यहाँ पे भी ज़मीन है और वो पानी में गिर जाएंगे और वो सीधे के सीधे बह के हमारे नीचे आ जाएंगे। यही इसका वर्किंग प्रिंसिपल है। यहाँ पे सारे के सारे ट्रैप डोर लगा देने हैं और उनको ऐसे ओपन कर देना है। जैसे मैंने एक साइड लगाया है, आपको तीनों के तीनों साइड लगा देना है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे वाटर ले लेनी है, वाटर बकेट, और उसको यहाँ पे पानी डाल देना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि जो पानी है वो यहाँ पे पूरा का पूरा नहीं आया, इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि आप यहाँ पे सात ब्लॉक लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपने आठ ब्लॉक लगा लिए तो उसके लिए सॉल्यूशन ये है कि यहाँ पे आप एक कॉबल स्टोन के दो ब्लॉक्स लगा लीजिए और उसके बाद यहाँ पे पानी डालिए।
जिसकी वजह से जो हमारा पानी है वो हमारे Xp farm के सेंटर तक आ जाएगा और सारे के सारे मॉब्स यहाँ पे डायरेक्ट नीचे गिरेंगे। मैंने यहाँ पे तीनों की तीनों साइड पानी डाल दिया है कि जिसकी वजह से जितने भी मॉब्स आए जो पानी में गिरते हैं वो सारे के सारे यहाँ पे नीचे आ जाए। अब इसके बाद हमें यहाँ पे सारी की सारी टॉर्चेस हमें तोड़ देनी है और हमारा जो बाहर का छोटा मोटा काम बचा है वो भी हम जल्दी से जल्दी पूरा कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे स्काफ होल्डिंग लगाने वाला हूँ, जिसकी वजह से मैं 80 ब्लॉक्स ऊपर तक जा सकूँ। आप यहाँ पे स्काफ होल्डिंग यूज़ मत करना, आप यहाँ से सिर्फ 80 ब्लॉक्स मतलब 80 से 100 ब्लॉक्स जितना दूर आप अगर बनाएंगे अपना घर तो आपको ईजिली यहाँ पे मॉब स्पॉन हो सकेंगे। यहाँ पे मैं आपको सिर्फ एक एक्सपेरिमेंट के लिए कि जिसकी वजह से मैं आपके प्रूफ कर सकूँ कि यहाँ पे मॉब्स ईजिली स्पॉन हो रहा है, इसके लिए मैं यहाँ पे स्काफ होल्डिंग यूज़ कर रहा हूँ। तो आप लोगों को यहाँ पे स्काफ होल्डिंग यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, इसके अलावा आपको यहाँ पे टॉर्चेस ले लेनी है और ये जो टॉर्चेस है उन टॉर्चेस को यहाँ पे दो दो ब्लॉक को छोड़ के लगा देना है। अगर आपके पास कम टॉर्चेस है तो आप कम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपके पास बहुत ज़्यादा टॉर्चेस है तो आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे ऊपर भी लगा दी है और उसके अलावा जो आप नीचे भी देख सकते हैं कि मैंने नीचे भी लगा दी, क्योंकि नीचे भी अंधेरा था तो वहाँ पर भी मॉब स्पॉन ना हो, सारे के सारे मॉब्स जो हम है हमारे Xp farm के अंदर ही स्पॉन हो, इसलिए यहाँ पे हर जगह मैंने टॉर्चेस लगा दी है। आप जैसा भी लगाना चाहे, आपके पास कम है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ ऊपर जो स्काफ होल्डिंग्स है मैं उसके पास आ गया हूँ। उसके बाद उसके पास मैं यहाँ पे एक ग्लास का एक पूरा का पूरा कमरा रेडी करने वाला हूँ कि जिसकी वजह से मैं यहाँ पे आइसोलेटेड हो जाऊँ और जो नीचे मॉब्स है वो यहाँ वहाँ पे स्पॉन होना स्टार्ट हो जाए। और यहाँ पे मैंने इसको पूरा बंद कर दे रहा हूँ। यहाँ पे 4-5 मिनट रुकूंगा तो भी आपको नीचे मॉब स्पॉन होना स्टार्ट हो जाएंगे। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैं सिर्फ 2 या 3 मिनट के बाद यहाँ पे नीचे आ गया था और यहाँ पे इतने सारे मॉब्स यहाँ पे स्पॉन होके नीचे गिर गए थे। आधे से ज़्यादा मॉब्स तो मर भी गए, लेकिन कुछ मॉब्स अभी भी जिंदा है। मतलब इनकी जो चीज़ है वो तो नीचे कलेक्ट होती ही रहेगी। उसके अलावा जो Xp भी है वो हमें इतनी ज़्यादा यहाँ पे मिलती रहेगी। उसके अलावा आप नीचे भी देख सकते हैं, देखिए मैं आपको चेस्ट खोल के भी दिखाता हूँ। इनकी जो चीज़ें थी, मतलब कि ये जितनी जितनी लूट है, गन पाउडर है, रोटन फ्लेश, आप इतना सारा देख सकते हैं कि इतना सारा रोटन फ्लेश भी हमें मिल चुका है, तो वो सब आपको यहाँ पे मिलेगा। तो बस यही था आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और हाँ, एक और बात, अगर आपको गोल्ड फार्म के ऊपर वीडियो चाहिए, मतलब सर्वाइवल मोड के लिए जो गोल्ड फार्म आता है, ईजीएस्ट गोल्ड फार्म, तो उसके लिए अगर आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आते हैं और इस टाइप के आपको वीडियो और भी चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।